Good evening everyone, welcome to civil services study practice set number 72 पर आ जाइए UPPSC के लिए। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसका लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 72 तक पहुँच सकते हैं। प्रैक्टिस करते रहिएगा सभी की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर, अधिकतर करंट के ही होंगे, और 25 प्रश्नों को ऐड किया गया है इसमें, ठीक है, कुछ स्टैटिक भी होंगे। तो पहला प्रश्न है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 से। अच्छा, भारत वन स्थिति रिपोर्ट ये वार्षिक रिपोर्ट है या फिर द्विवार्षिक है? दो सालों में आती है, इससे पहले 2019 में आई थी। तो भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार वर्ष 2019 की तुलना में मैंग्रोव फॉरेस्ट में कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, बताइए। उनतीस, छब्बीस, उनतीस, सत्रह, कुछ और कर लीजिए, उनतालीस कर दीजिए इसको, सत्रह की हुई है फिलहाल, ठीक है, डी है इसका आंसर। तो भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार वर्ष 2019 में 19 की तुलना में मैंग्रोव वन में 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि देखी गई, और भारत का जो कुल मैंग्रोव आवरण है अब कितना हो गया है, चार हज़ार नौ सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर। तो इसको भी याद रखिए। और कितने की वृद्धि हुई है, सत्रह वर्ग किलोमीटर की। नंबर टू पर आ जाइए, इसरो के नए चेयरमैन कौन बने हैं? अभी तक के शिवन थे, उनके बाद कौन बन गए हैं? एस सोमनाथ, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। और ये गुरबीर पाल सिंह जो हैं, ये एनसीसी राष्ट्रीय कैडेट कॉर्प्स के चौंतीसवें डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर जनरल। तो हाल ही में प्रख्यात रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के चेयरमैन और अंतरिक्ष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। नंबर थ्री पर आ जाइए, हाल ही में पुरुष एकल फाइनल में सिंगापुर के मौजूदा विश्व चैंपियन को हराकर इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीता है? इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है लक्ष्य सेन ने। तो भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन ने हाल ही में पुरुष एकल फाइनल में सिंगापुर के मौजूदा विश्व चैंपियन को हराकर इंडिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है। और 20 वर्षीय खिलाड़ी हैं लक्ष्य सेन, ये जो हैं विश्व बैडमिंटन संघ दौरे पर यह उनका पहला सुपर 500 खिताब है। और उन्होंने इससे पहले वर्ष 2021 में विश्व चैंपियनशिप के फाइनल में श्रीकांत से हारकर कांस्य पदक जीता था। नंबर फोर पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी है? इलेक्टेड मेंबर पूछा, निर्वाचित सदस्य। देखिए निर्वाचित अगर मनोनीत हम मिला दें तो 403 प्लस एक, टोटल 404 है। अब ये इलेक्टेड है, ये नॉमिनेटेड है, कुल पूछा होता तो 404 उत्तर होता, लेकिन फिलहाल इसका उत्तर क्या है, डी, 403।
तो उत्तर प्रदेश विधानसभा में सदस्यों की कुल संख्या तो 404 है, लेकिन निर्वाचित है 403 और एक है मनोनीत। नंबर फाइव पर आ जाइए, माउंट मणिपुर कहाँ स्थित है? माउंट मणिपुर मणिपुर में नहीं है, बताइए कहाँ पर है? लक्षद्वीप में? नहीं, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह के माउंट हैरियट का नाम बदलकर माउंट मणिपुर कर दिया है। माउंट हैरियट या मणिपुर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, तो पहले भी इसके तीन द्वीपों के नाम बदले गए, ये चोटी का और बदल दिया, माउंट हैरियट का हो गया माउंट मणिपुर। नंबर सिक्स पर आ जाइए, भारतीय लोक प्रशासन संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय लोक प्रशासन संस्थान स्थित है भारत की राजधानी नई दिल्ली में। तो भारतीय लोक प्रशासन संस्थान लोक प्रशासन की प्रकृति संबंधी विषयों में प्रशिक्षण, अनुसंधान और सूचना प्रसार हेतु एक स्वायत्त शैक्षणिक संस्थान है। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नंबर सेवन पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही है? मुरादाबाद रामगंगा नदी के तट पर स्थित है और इस जिले को पीतल नगरी के रूप में भी जाना जाता है और यह उत्तरी रेलवे का विभाजनकारी मुख्यालय भी है। बिल्कुल पीतल नगरी के रूप में जाना जाता है, रामगंगा नदी के तट पर भी है और यह उत्तरी रेलवे का विभाजनकारी मुख्यालय भी है। तो सारे के सारे करेक्ट हो गए डी। नंबर एट पर आ जाइए, भारत में थल सेना दिवस, भारत में थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है जनवरी में, तो एक ही स्टेटमेंट है जनवरी के नाम से, विकल्प पंद्रह जनवरी को। तो भारत की थल सेना पंद्रह जनवरी के दिन सेना दिवस मनाती है। वर्ष 2022 में यह थल सेना का तिहत्तरवां सेना दिवस है। पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भारतीय सेना पूरी तरह से ब्रिटिश सेना के नियंत्रण से मुक्त हुई थी और जनरल के एम करियप्पा देश के पहले सेनाध्यक्ष बने थे। देखिए, भारतीय सेना की स्थापना एक अप्रैल अठारह सौ पचानवे में की गई थी और भारतीय सेना का आदर्श वाक्य है स्वयं से पहले सेवा, ठीक है, service before self. K M Cariappa, ये समय है अंग्रेजों के टाइम का। नंबर नाइन पर आ जाइए, बेतवा नदी किसकी ट्रिब्यूटरी है? किसकी सहायक नदी है बेतवा? चंबल की है यमुना की? यमुना की सहायक नदी है। तो बेतवा जिसका प्राचीन नाम है बेत्रवती, यमुना की सहायक नदी है। यमुना गंगा की सहायक नदी है। माता टीला बांध किस नदी पर निर्मित है? माता टीला बांध है बेतवा नदी पर निर्मित।
तो माता टीला बाँध भारत के उत्तर प्रदेश के ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, जिसे उन्नीस सौ अट्ठावन में बेतवा नदी पर बनाया गया था। ग्यारहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में फुलहर झील स्थित है? फुलहर झील स्थित है पीलीभीत में। तो फुलहर झील जिसे गोमल ताल भी कहा जाता है, ठीक है, इससे निकलती है गोमती नदी। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में माधो टांडा के समीप स्थित एक झील है। गोमती नदी का उद्गम जो है इसी झील से होता है, फुलहर झील या गोमल ताल से। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य नहीं है? सीमावर्ती राज्य है। देखिए, उत्तर प्रदेश की सीमा भारत के आठ राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से लगती है। कुल मिलाकर नौ राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है। तो उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य ना सिक्किम है इसमें, ना इसमें महाराष्ट्र है, ना पंजाब है। कौन सा है? हरियाणा है। उत्तर प्रदेश की सीमा महाराष्ट्र से नहीं लगती क्योंकि मध्य प्रदेश बीच में आ जाता है। तो उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है किससे? उत्तराखंड से, हिमाचल प्रदेश से, हरियाणा से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से, बिहार से और दिल्ली। तेरहवां प्रश्न है, किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? हजार झीलों की भूमि कहा जाता है, हाँ सही है, ठीक है, फिनलैंड को कहा जाता है। तो फिनलैंड को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है, तो डी हो गया आंसर। कनाडा की राजधानी क्या है? UPPSC में एक आधा राजधानी साल दर साल छोड़कर पूछ लेते हैं मैच करने के लिए, ठीक है, वैश्विक स्तर पर पूछते हैं। तो ब्राज़ील की ब्राज़ीलिया है तो ये तो होगी नहीं, मालदीव की माले है, अर्जेंटीना की ब्यूनस आयर्स और कनाडा की हो गई ओटावा। तो ओटावा जो है वो कनाडा की राजधानी है। यह नगर कनाडा में ओंटारियो प्रांत के कार्लटन प्रदेश में ओटावा नदी के दाहिने किनारे पर स्थित है। टोंगा द्वीप समूह स्थित है कहाँ पर? इंडियन ओशियन में या पैसिफिक में? टोंगा द्वीप समूह है प्रशांत महासागर में, पैसिफिक ओशियन में। देखिए, हाल ही में टोंगा के दक्षिणी प्रशांत द्वीप में एक ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है। उससे क्या हुआ है कि प्रशांत महासागर के चारों ओर सुनामी लहरें उठ रही हैं और टोंगा द्वीप समूह जो है रिंग ऑफ फायर में मौजूद है। अब रिंग ऑफ फायर का ज्योग्राफी पढ़ी होगी आपने तो पता ही होगा, पैसिफिक ओशियन में है ये, जो कि प्रशांत महासागर के बेसिन को घेरने वाली ऊँची ज्वालामुखी और भूकंपीय गतिविधियों की परिधि है। रिंग ऑफ फायर जिसे प्रशांत रिम या सरकम पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है, प्रशांत महासागर के साथ एक ऐसा क्षेत्र है जहां अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी यानी एक्टिव वॉल्केनो और भूकंप यानी अर्थक्यू अर्थक्वेक रिकॉर्ड किए जाते हैं।
नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, मध्य प्रदेश राज्य की सीमा निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं मिलती है? मध्य प्रदेश राज्य की सीमा भारत के पाँच अन्य राज्यों से मिलती है। ठीक है, यहाँ पर फैला है मध्य प्रदेश। अगर देखिए ज्योग्राफी का पता होना चाहिए आपको, इंडियन मैप की प्रैक्टिस होनी चाहिए, वर्ल्ड मैप की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो राजस्थान से लगता है मध्य प्रदेश, गुजरात से लगता है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश महाराष्ट्र से भी लगता है नीचे से, उत्तर से इधर से उत्तर प्रदेश घेरे हुए है और यहाँ छत्तीसगढ़ घेरे हुए है। तो पाँच राज्य हो गए, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया। हरियाणा कहाँ पर है? तो हरियाणा से नहीं लगती, यूपी की लगती है हरियाणा से। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला नेपाल की सीमा को स्पर्श करता है? उत्तर प्रदेश के सात जिले हैं जो नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं। महाराजगंज हो गया, सिद्धार्थ नगर हो गया, पीलीभीत हो गया, ठीक है, लखीमपुर खीरी भी है, कुशीनगर नहीं है, श्रावस्ती है। तो उत्तर प्रदेश के कुल कितने जिले? सात जिले हैं जो नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं। महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए, भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व होगा कौन सा? भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व होगा रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व या बाघ अभ्यारण्य बन जाएगा और यह भारत का बावनवा टाइगर रिजर्व होगा। आपकी ज्ञात, आपको ज्ञात होगी प्रत्येक वर्ष उनतीस जुलाई को विश्व बाघ दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो कि बाघ के संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए चिन्हित एक वार्षिक कार्यक्रम है। नंबर नाइनटीन पर आ जाइए, किस राज्य में कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा दोनों का मिलन बिंदु है? कर्क रेखा यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो एलिमिनेट करिए जहाँ से कर्क रेखा, अगर आपको ये भी नहीं पता तो ये तो पता ही होगा ना। मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है, ना उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती, ना उत्तराखंड से होकर गुजरती। तो या तो आंसर ए है या फिर इसका डी है। तो यहाँ जो सही उत्तर है वो है डी, छत्तीसगढ़। भारतीय मानक समय रेखा साढ़े तेईस डिग्री पूर्वी देशांतर और साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। तो देखिए छत्तीसगढ़ से होकर कर्क रेखा और भारतीय मानक समय पूर्वी देशांतर रेखा गुजरती हैं, जो कि सूरजपुर जिले में एक दूसरे को काटती हैं। ठीक है, कर्क रेखा यानी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश और भारतीय मानक समय आईएसटी यानी साढ़े बाईस डिग्री पूर्वी देशांतर।
बाईस ही बोला है ना, सॉरी साढ़े बाईस कहाँ, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, ठीक है, बयासी बयासी। बीसवां प्रश्न है, कौन सा महाद्वीप ज्वालामुखी रहित है? ठीक है, वोल्कानो नहीं फटते यहाँ पर। उत्तरी अमेरिका में तो हैं वोल्कानो, साउथ अमेरिका में भी है, अफ्रीका में भी है, ऑस्ट्रेलिया में नहीं है। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। नंबर ट्वेंटी वन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन एक विषम है? झारखंड, उत्तराखंड, तेलंगाना, छत्तीसगढ़। ऑड को छांटिए, इसमें कौन विषम है? देखिए उत्तराखंड इनमें से एक पहाड़ी राज्य है, ठीक है, लेकिन उत्तराखंड में कुल तेरह जिले हैं, तेरह जिलों में से दो जिले वो जो हैं प्लेन एरिया, हरिद्वार और उधम सिंह नगर। बाकी के ग्यारह जिले जो पहाड़ी हैं। लेकिन अगर इसको इस दृष्टि से हम देखेंगे, अगर इसको हम स्थापना दिवस के रूप में देखें तो सबसे सटीक उत्तर होता है वो, क्योंकि एक नवंबर, नौ नवंबर और पंद्रह नवंबर वो सन है सन दो हज़ार की, ठीक है। एक नवंबर सन दो हज़ार को छत्तीसगढ़, नौ नवंबर सन दो हज़ार को उत्तराखंड और पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार को झारखंड अस्तित्व में आए, ठीक है। झारखंड निकला बिहार से, छत्तीसगढ़ निकला मध्य प्रदेश से, उत्तराखंड निकला उत्तर प्रदेश से। तो इन तीनों का जो स्थापना दिवस है वो सन 2000 है। लेकिन यहाँ तेलंगाना का जो स्थापना दिवस है वो सभी को पता होगा 2014 है। तो और जो हो जाएगा ना विषम, यहाँ तेलंगाना हो जाएगा सटीक उत्तर। तो वर्ष 2000 में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड का गठन हुआ, जबकि तेलंगाना का गठन कब हुआ? वर्ष 2014 में, किससे निकलकर? आंध्र प्रदेश से अलग होकर। क्वेश्चन नंबर 22 पर आ जाइए। अर्जुन सहायक परियोजना किस नदी पर निर्मित की जा रही है? अर्जुन सहायक परियोजना निर्मित की जा रही है, ये उत्तर प्रदेश में निर्मित की जा रही है, धसान नदी पर। तो अर्जुन सहायक परियोजना केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष 2009 में शुरू की गई थी। अर्जुन सहायक परियोजना धसान नदी पर बनाई जा रही है। यह परियोजना उत्तर प्रदेश के बांदा जिले, महोबा जिले, हमीरपुर जिले को सिंचाई की सुविधा प्रदान करेगी। क्वेश्चन नंबर तेईस पर आ जाइए। रसिन बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित की गई है? रसिन बांध परियोजना यह है बाणगंगा नदी पर। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में बाणगंगा नदी पर निर्मित रसिन बांध परियोजना का लोकार्पण किया गया और उल्लेखनीय है कि यह परियोजना मूलतः चौधरी चरण सिंह रसिन बांध परियोजना नाम से शुरू हुई थी।
नंबर ट्वेंटी फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस जिले में विक्रमशिला गांगेय डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थित है? नैनीताल उत्तराखंड, प्रयागराज उत्तर प्रदेश, पटना बिहार, भागलपुर। बिहार में है ये, ठीक है, भागलपुर इसका सही उत्तर है। तो बिहार के भागलपुर जिले में अवस्थित है विक्रमशिला गांगेय डॉल्फिन अभ्यारण्य। गंगा नदी में मुंगेर से भागलपुर के कहलगांव तक 60 किलोमीटर की दूरी में फैला हुआ है ये। आपको ज्ञात होगी जो गंगा की डॉल्फिन है, गंगा नदी डॉल्फिन, वो भारत का एक राष्ट्रीय जलीय जीव है। सुसु भी बोलते हैं इसको, सुसु, सुसु की आवाज़ निकाल कर चलती है पानी में, तैरती है मतलब। नंबर ट्वेंटी फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित पर विचार करना है। पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, अजीमाबाद, पुरुष पुष्पपुर। आपको बताना है कि उपरोक्त नाम निम्नलिखित में से किस राज्य की राजधानी के प्राचीन नाम है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। अब ये कोलकाता के तो प्राचीन नाम है नहीं, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, ठीक है। उत्तराखंड की है देहरादून, देहरादून के भी नहीं है ये, पुष्पपुर, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर। उत्तर प्रदेश की लखनऊ, उसके भी नहीं है। तो ये बिहार की राजधानी पटना के प्राचीन नाम है, ठीक है, कुसुमपुर, पाटलिपुत्र, पुष्पपुर और अजीमाबाद। तो बिहार की राजधानी पटना है, जिसको प्राचीन समय में पाटलिपुत्र, पुष्पपुर, कुसुमपुर और अजीमाबाद के नाम से जाना जाता था। तो बी इसका सही विकल्प, सही उत्तर हो गया। पुष्प, सुमन, कुसुम ये किसके पर्यायवाची हैं? फूल के। तो 25 प्रश्न थे ये, उनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक बार। जितने भी स्टूडेंट UPPSC PCS वाले हैं वो भी साथ साथ प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।